अब दोस्तों अंगूर खाने के अच्छूप फायदे मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ अपने यूटूब चैनल पर अंगूर खाने के फायदे बेनिफिट्स अप अंगूर ग्रेप्स ग्रेप्स के बहुत सारे फायदे हैं लड़का हो या लड़किया इसे आप अपने बालों में लगाकर सेंप थोड़े देर छोड़ दें उसके बाद आप सेंपू कर लें तमाम तरह की आपकी बाल में जितनी भी कीडे मकोडे होंगे वह अच्छे तरीके से साफ हो जाएंगे ये काफी अरामदायक होता है मस्तिस्क के लिए अंगूर के जूस को हम इस्तेमाल कर सकते हैं मेमोरी को डेवलप करने में छोटे छोटे बच्चों में आज कर देखा जाता है कि काफी भूले की बीमारी होती है तो मैं बता दूँ कि अंगूर सुबह खाने से और एक इलास पानी पीने से काफी अच्छा मेमोरी में डेवलप्मेंट आता है अंगूर खाने से भूख भी बढ़ती है और मैं आपको बता दूँ तीसरा और महत्तपूंजी अंगूर में काली मीर्च और नमक मिलाकर खाने से कब्ज बहुत अधिक मातरा में ठीक हो जाती है अंगूर खाने से अस्थमा पेसेंट को आराम मिलता है अस्थमा के जो पेसेंट होते हैं उनको अग्ड़ अगर नियमित दिया जाए तो उन्हें काफी आराम महसूँस होगा अंगूर के जूस में सहद मिलाकर पीने से खून में जो है हमारा हाँ दोस्तों खून में हेमोगलोमिंग जो ब्लड में हेमोगलोमिन होता है वो काफी मात्रा में अच्छा हो जाता है जूस में अंगूर के जूस है पंचवा नंबर में आपको मैं बताने जा रहा हूं कि जूस से माइगरेन प्रॉब्लेम भी हम लोग दूर कर सकते हैं और आपको मैं बता दूँ कि यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है ध्यान से सुने रोजाना अंगूर खाने से जो महिलाओं में ब्रेश्ट कैंसर होता है वो भी काफी हद तक सुरक्षित रहता है उनको ब्रेश्ट कैंसर से और मूह के छाले हैं दोस्तों मूह के छाले होने पर अंगूर के जूस पीने से काफी हद तक इससे लाँ पहुंशता है आप इससे खूला भी कर सकते हैं खाने के बाद खाने से झांड खाना जब हम लोग खा लिए उसके बाद हम लोग अंगूर खाने से हमारे पेट की सारी बिमारियां दूर हो जाती हैं जैसे पेट फूंना गैस या अध्धिक मात्रा में किसी भी का व्मेंटिंग होता है ये सारे प्राब्लेम ठीक हो जाते हैं अंगूर खाने से रात को पानी में अंगूर को भीगो दें और सुबा हुट कर खाली पेट अंगूर खाने से भोमेटिंग में बहुत ज्यादा आराम मिलता है गर्भवती महिलाओं को खाने में बहुत ही यह लाप्रत सिद्ध होगा और सबसे अंत्यों महत्पून बाद गर्म पानी में अंगूर को धोले इसे अच्छे परकार से धोले उसके बाद आप इसे जिस व्यक्ति को चिकेन पॉक्स है मतलब चेचक है उसे आप इसे खाने के लिए देंगे तो यह काफी हद तक लाप पहुंचाएगा यह तमाम तरह की अंगूर की बेनिफीट है बेनिफीट ऑफ ग्रेप्स अच्छा दोस्तों मैं आपको बता दूंगी अंगूर में मौजूद क्या क्या होते हैं तो सुन लिजे अंगूर में ग्लुकोज होते हैं पोटेसियम होते हैं मैगनीसियम होते हैं अंगूर में विटामिन ए होते हैं सी होते हैं बी सिक्स होते हैं फोस्फोरस और आयरन की मात्रा भी पर्चून मात्रा में पाई जाती हैं कैलसियम, सोडियम, तेलियम, एसीड ये सारे तमाम पौस्टिक विटामिन अंगूर में मौजूद होते हैं तो दोस्तो घबराने की जरूरत नहीं है अंगूर खाईए लाइफ बनाईए जय हिंद जय भारत मेरे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मैं आगे भी इस तरह का वीडियो अपलोड करता रहूंगा सारी रिक लाव देने है तू जय हिंद